स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे सामने applied mathematics फर्स्ट का क्वेश्चन पेपर है, जो कि स्टूडेंट यह क्वेश्चन पेपर 2022 का क्वेश्चन पेपर है। स्टूडेंट यह पॉलिटेक्निक के फर्स्ट सेमेस्टर में यह सब्जेक्ट चलाया जाता है। स्टूडेंट जैसा कि आप सभी को पता होगा कि दो घंटे तीस मिनट का समय मिलता है इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए। स्टूडेंट जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पचास नंबर का यह क्वेश्चन पेपर होता है और आपको दो घंटे तीस मिनट इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए टाइम दिया जाता है। स्टूडेंट आइए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन पेपर को हिंदी वर्जन में देखते हैं। आइए अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं applied mathematics first question paper का हिंदी वर्जन यहाँ पे दिया गया है। स्टूडेंट यहाँ पे नोट पॉइंट दिया गया है जिन्हें आप पढ़ सकते हैं। स्टूडेंट यहाँ पर देखते हैं सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दस भागों का उत्तर दीजिए। हमें क्या करना है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में टोटल बारह क्वेश्चन दिए गए हैं। बारह क्वेश्चन में से आपको सिर्फ क्या करना है, दस क्वेश्चन का आंसर देना है। प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का है, दस क्वेश्चन का आंसर देंगे, दस नंबर यहाँ से मिल जाएगा। और क्वेश्चन को आप इस प्रकार से देख सकते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। आप चाहे तो इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पे इस प्रकार से कुल टोटल बारह क्वेश्चन दिए गए हैं, जिन्हें आपको बारह क्वेश्चन में से दस क्वेश्चन को सॉल्व करना रहता है और दस नंबर आपको इजीली मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन दिए गए हैं। तो आइए अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड जो दिया गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं पांच भागों को हल कीजिए। यानी कि टोटल सेवन क्वेश्चन है। टोटल सेवन क्वेश्चन में से हमें सिर्फ पाँच क्वेश्चन को हल करना है और प्रत्येक क्वेश्चन यहाँ पे दो नंबर का है। हमें पाँच क्वेश्चन हल करना है, दस नंबर यहाँ से मिल जाएगा। आप सारे क्वेश्चन को देख सकते हैं। आइए अब हम आगे देखते हैं question number third. Question number third में यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो भागों को हल करें। तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तीन क्वेश्चन में से हमें सिर्फ दो क्वेश्चन को हल करना है। प्रत्येक क्वेश्चन यहाँ पे पाँच नंबर का है, दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, दस नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर में देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो भागों को हल कीजिए। यानी तीन क्वेश्चन है, तीन में से हमें दो को हल करना है। प्रत्येक क्वेश्चन पाँच नंबर का है तो दस नंबर यहाँ से भी मिल जाएगा। अब जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पर देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो भागों को हल कीजिए। यानी हमें दो भागों को हल करना है, सिर्फ दो क्वेश्चन हल करना है। टोटल तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, प्रत्येक क्वेश्चन हमारा पाँच नंबर का है तो यहाँ से भी दो क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे तो दस नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। स्टूडेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह पेपर कब का प्रिंट किया गया है, बाईस मार्च दो हज़ार बाईस को यह कॉलेज के द्वारा पेपर प्रिंट आउट किया गया है। स्टूडेंट इस प्रकार से आपने क्वेश्चन पेपर को देखा। स्टूडेंट यदि आपको इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां से जाके आप इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुँचते रहें।